नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent_Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे BURGER KING की। देखिए आईपीओ का ALLOTMENT STATUS आ गया है। अब काफ़ी लोगों की क्वेरीज हैं कि हमको करना क्या चाहिए, तो हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले एक चार्ट आपको दिखाना चाहेंगे। BURGER KING के जैसा ही चार्ट है, आपको मैंने इसको पहले भी दिखाया हुआ है। डोमिनोज पिज्ज़ा से डील करते हैं ये, फास्ट फूड से रिलेटेड इनकी भी कैटेगरी है। अगर आप देखेंगे तो अस्सी रुपये, कहाँ से अस्सी रुपये से शुरुआत हुई थी और ये शुरुआत अभी तक जारी है, मतलब कि हर दिन ये ऊपर से ऊपर चले जाता है ये स्टॉक। और अभी अगर आप रेट देखेंगे 2600 प्लस का है, ठीक है, ट्रेड हो रहा है लाइव मार्केट में। अगर आप रिटर्न देखेंगे 30 गुना का है, ठीक। ये चीज़ मैं क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि इसी से मैं आपको BURGER KING का कंपैरिजन दूंगा और लिस्टिंग गेन कितना होगा, आपको अगर नहीं मिला तो आपको क्या करना चाहिए, सब कुछ एक्सप्लेन करूंगा। 30 गुना का प्रॉफिट क्या होता है, इसको एक मिनट दिमाग में अपने रखे रहिएगा। अब BURGER KING की बात करते हैं, आपके लिए एडवांटेजेस क्या हैं। जो इनके पेरेंट हैं वो बहुत ही बेहतरीन है, मतलब कि आप अगर होता है ना कि 10 में से कितने नंबर दोगे पेरेंटेज को, तो मैं 9.5 नंबर दूंगा, क्योंकि बहुत बेहतरीन पेरेंट है। और ये सबसे पहली चीज़ होती है जो आपको चेक करनी चाहिए कि इनका ग्रुप कैसा है, इनके प्रमोटर्स कैसे हैं। तो इस चीज़ को मैं 9.5 नंबर दे रहा हूँ। और 9.5 नंबर देने का मेन मसला इसलिए आता है क्योंकि एक कैटेगरी और जोड़ेंगे, एक और स्टॉक मनपसंद बेवरेजेस। अब ये स्टॉक भी एक समय बहुत ऊंचे प्राइस पे ट्रेड किया करता था, लेकिन कंपनी को ट्रेड से ही निष्कासित कर दिया गया, कंपनी के मैनेजमेंट ने फ्रॉड किया, कंपनी क्या बताएं। अब ये हमेशा स्टॉक मार्केट में रिस्क होता है, कंपनी का प्रमोटर ही अपने स्टॉक प्राइस के अलग-अलग बिहेवियर को हैंडल करवाता रहा और यहाँ से भी पैसा कमाता रहा, इवन अपने प्रोडक्ट्स को घटिया क्वालिटी का भी बनाता रहा। तो इस कैटेगरी के भी फ्रॉड होते हैं इंडिया में, इसके लिए आपको तैयार होना चाहिए। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो पेरेंटेज है वो 9.5 नंबर मैंने दिया है, यहाँ पर ऐसी संभावना बहुत कम है, इसलिए आप इस कंपनी में बिल्कुल इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अब जब मैंने आपसे तीस एक्स की बात की है तो वो ऐसे ही एक दिन, एक साल, दो साल में नहीं आया है, वो over a period of time आया है। 10 साल में 30 गुना का रिटर्न बहुत बड़ा होता है। आप समझिए आज से 10 साल बाद अगर आपके पास इस वक्त 5 लाख रुपए हैं, तो अगर आप इसको 30 गुना कर दोगे, 1.5 करोड़ आपको, आपको 10 साल बाद कोई कंपनी अगर दे रही है, अगर इन्वेस्टमेंट पर्पज से आपने उसको लिया है और इस हिसाब से अगर आप उसको टैकल करते हुए चल रहे हो, आपको कुछ और नहीं करना है, आपको एस आई पी मोड में इन्वेस्टमेंट करते जाना है और आराम से आप रिटर्न कमा लोगे। ये होता है एक अच्छा, अच्छी कंपनी जब आप चूज़ कर लेते हो, वहाँ पर आप रिटर्न इस तरीके से कमाते हो। अब अगर आपको BURGER KING का आईपीओ मिल जाता है और अगर आपको मिला हुआ है तो मैं आपको जो चीज़ समझाने जा रहा हूँ बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत ध्यान से। अब बात करेंगे ग्रे मार्केट प्रीमियम की। तो पहले ग्रे मार्केट बहुत छोटे शब्दों में जान लीजिए, ये काला बाजार होता है एक तरीके से समझ लीजिए। वहाँ पर 40 से 42 रुपए का प्रीमियम चल रहा है, यानी कि स्टॉक जो है वो 100 रुपये पे लिस्ट हो सकता है, यानी कि आपको 15,000 के बदले 21,000 आराम से मिल सकता है as of now present market scenario. और ये जो परसेंटेज प्रॉफिट है ये आपका बड़े आराम से ऊपर जा सकता है। जैसे यहाँ तक अगर आप देखेंगे तो लगभग लगभग सत्तर परसेंट का प्रॉफिट है ये, ठीक है, आपके पंद्रह हज़ार पे। लेकिन यही प्रॉफिट और ऊपर जा सकता है, ये हमने देखा है जहाँ पर ओवरवेलमिंग रिस्पांस मिलता है आईपीओ को, वहाँ पर ये प्रॉफिट जो है वो और ऊपर चला जाता है जिनको स्टॉक मिला हुआ है। अब अगर आपको ये स्टॉक सौ के ऊपर मिलता है तो आपको बाई करना है, जी नहीं, तो आप ऐसे कैसे बाई कर लोगे, नहीं, आपको वेट करना होगा कुछ क्वार्टर्स का, कुछ रिजल्ट आने दीजिए, स्टॉक की री रेटिंग होगी। देखिए कोई भी स्टॉक ऐसे ही बिना किसी फंडामेंटल के हवा में नहीं उड़ सकता। बाजार एक प्रीमियम देती है, हम उस प्रीमियम का सम्मान करेंगे, लेकिन हम कुछ और रिजल्ट्स का वेट करेंगे। हो सकेगा तब तक कंपनी भी थोड़ी सी और बड़ी हो जाएगी, जो नुकसान में अभी चल रही है वो प्रॉफिटेबिलिटी में आ जाएगी। तो ये सारे सिनारियो जब हमको मिलेंगे हम तब फ्रेश इन्वेस्टमेंट की बात कर लेंगे, क्योंकि ऐसा तो है नहीं हम बाद में नहीं ले पाएंगे, बिल्कुल मौका मिलता है। और अगर आपको सौ के नीचे मिलता है तो आपको एस I P mode चालू करना है। और ये मैं कब कह रहा हूँ, जब ये स्टॉक कम से कम दो महीने ट्रेड कर ले एक्सचेंजेस पे, यानी कि मौका सबके पास है, आप मौका चूकोगे नहीं। सबसे बड़ा एडवांटेज है कि स्मॉल कैप कंपनी है, तो जिनकी उम्र कम है, जो बड़ा रिस्क ले सकते हैं, उनके लिए परफेक्ट अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म में बड़ा पैसा कमाने की। अब मैंने जो आपको ये फ्रॉड वाली कंपनी भी दिखाई, मनपसंद बेवरेजेस, बढ़िया बेहतरीन कंपनी भी दिखाई, जुबिलियन फूड। उसके बाद आपको डिसीजन लेना है कि आपका अगर पोर्टफोलियो एक लाख का है तो आप कितना पैसा, आप कितना पैसा इसमें डालोगे, पाँच हज़ार, चार हज़ार, तीन हज़ार, दो हज़ार, इससे ज़्यादा आपको नहीं डालना है, क्योंकि आप अगर स्मॉल कैप कंपनी सेलेक्ट कर रहे हो तो कम से कम आपको बीस कंपनियां सेलेक्ट करनी चाहिए, क्योंकि पाँच तो ऐसी होंगी उसमें से जो कहीं नहीं जा रही, उनकी परफॉर्मेंस वैसी की वैसी रह जाएगी over the period of time. वो आपको अगर आठ परसेंट का भी सी ए जी आर दे दें तो आपके लिए बेस्ट केस सिनारियो रहेगा, ठीक है। पाँच ऐसी होंगी जो आपको नेगेटिव रिटर्न देंगी, लेकिन दस ऐसी होंगी अगर आपने सही से एनालिसिस करके कंपनी लिया है जो आपका पैसा दस साल में कोई पाँच गुना करेंगी। ध्यान रखिएगा पाँच गुना भी दस साल में बहुत बड़ी बात होती है, कोई चार गुना, कोई दस गुना, कोई पंद्रह गुना और कोई जुबिलियन फूड जैसी होगी तो तीस गुना भी करेगी। तो इसके लिए आपको तैयारी बनाकर रखनी है। अब घबराहट किसी बात की नहीं, देखो सिंपली आपको एक चीज़ समझनी है, बाज़ार में जब सप्लाई जो है बहुत कम हो और डिमांड हाई से हाई हो तो हम सबको स्टॉक्स नहीं मिल सकते हैं। अब जिनको भी अलॉटमेंट मिला है, देखो बहुत रेयर चांसेस में लोगों को मिल रहा है। मैंने, मेरे साथ जितने भी लोग कनेक्टेड हैं, अब समझिए हंड्रेड प्लस में से सिर्फ और सिर्फ दो लोगों को मिला, और ये दो लोग ऐसे नहीं थे, दो लोगों को एक एक लॉट मिला है, और ये दो लोग ऐसे नहीं थे कि मतलब ये सौ लोग ऐसे नहीं थे जो सिर्फ एक ही लॉट में अप्लाई किए हों, ये सब कोई दो लॉट में अप्लाई किया था, कोई तीन, कोई ऐसे महापुरुष थे जो पाँच और सात सात लॉट में अप्लाई किए थे। लेकिन मिला किसको, जो मेरी जान पहचान में केवल दो लोगों को। अब ये नंबर आपको लगेगा कि बहुत ख़तरनाक है, किसी को मिलता ही नहीं। तो मैंने कल वाली वीडियो में पूछा भी था कमेंट में, तो काफ़ी लोगों ने रिप्लाई दिया है कि उनको मिला है और काफ़ी लोगों ने टेलीग्राम पे मैसेजेस भी हमको सेंड किए। हाँ बिल्कुल मिलता है। बस मैंने पिछली वीडियो में एक रिक्वेस्ट की थी कि सभी को एक ट्रांसपेरेंसी दिखानी चाहिए, किस हिसाब से सिलेक्शन होता है, किन लोगों को सेलेक्ट किया जाता है। मैं बिल्कुल ये मानता हूँ कि लॉटरी सिस्टम होता है, बिल्कुल लॉटरी सिस्टम पे करिए, क्योंकि अगर आप फर्स्ट इन फर्स्ट आउट पे करोगे तो वहाँ तो रिटेल इन्वेस्टर कभी जीत ही नहीं पाएगा, सबसे पहले जो अप्लाई करेगा उसको मिलेगा। ऐसा कुछ होता नहीं है। बहुत सारे लोगों की क्वेरी ये होती है कि हम जो जो सबसे पहले अप्लाई करेगा उसी को मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। जो पहले दिन पहले सेकंड में अप्लाई करे, लास्ट दिन के लास्ट सेकंड में अप्लाई करे, हो सकता है इस लास्ट दिन के लास्ट सेकंड वाले को मिल जाए, इनको ना मिले, बिल्कुल ये चांसेस होते हैं। लॉटरी सिस्टम है यहाँ पर, जैसे होता है ना कि घुमा दिया जाता है फिर कंप्यूटर जी सेलेक्ट करते हैं अमिताभ बच्चन वाला, उसी तरीके का हाल है। आपको यहाँ पर पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, कोई घबराहट मत दिखाइए। अब लास्ट बात मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा कि जब भी आप इन्वेस्टमेंट करो वहाँ पर दो बातें आपको ध्यान में रखनी है। पहला ग्रुप कौन सा है और दूसरा बिजनेस किस कैटेगरी का है। अगर आपने ये ये दो बातें अगर आपने ध्यान रख ली, इतना मान लीजिए आपकी 50% रिसर्च कंप्लीट हो गई। अगर आपको ग्रुप परफेक्ट दिख रहा है, ठीक है, अगर आपको ग्रुप जो है वो परफेक्ट दिख रहा है और बिजनेस जो है वो परफेक्ट दिख रहा है, मतलब बिजनेस का फ्यूचर प्लस प्लस है और ग्रुप का पास्ट प्लस प्लस है। ध्यान दीजिएगा, ग्रुप का पास्ट परफेक्ट है और बिजनेस का फ्यूचर परफेक्ट है। टेंस याद आ गया ना। अगर आपने ये दो काम कर लिया, 50% आपका काम डन हो गया। अब इसका मतलब क्या है, इसके बाद आपको कंपनी वो सेलेक्ट करनी है जो ठीक ठाक वैल्यूएशन पे मिल रही हो। इसके लिए मेरी एक वीडियो है how to select cheap stocks, मतलब सस्ता स्टॉक कैसे ढूंढें। और सस्ते का मतलब ये नहीं पाँच रुपये वाला सस्ता है और पाँच सौ वाला महंगा है, जी नहीं, उल्टा होता है, बहुत बहुत केसेस में यही होता है, पाँच सौ वाला सस्ता मिलता है, पाँच वाला महंगा रहता है। तो वो वीडियो आप देखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। जो मेरी मेरा अनुमान मैं आपको बता देता हूँ, जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम है वो 70 से 75% चल रहा है आईपीओ लॉन्चिंग की, ये 100 प्लस भी पार कर सकता है, बस मार्केट आपकी पॉजिटिव होनी चाहिए, कोई इशू नहीं। हाँ, अब लिस्टिंग गेन की बात है, बिल्कुल जिनको भी लिस्टिंग गेन मिल रहा है, अगर आप 60 प्लस परसेंटेज पा रहे हो, आपको तुरंत एग्जिट करना है अपनी 90% पोजीशन हर हाल में आपको एग्जिट कर लेना है। और क्योंकि मैं जब भी आईपीओ में अप्लाई करने के लिए बोलता हूँ तो लिस्टिंग गेन पे आपको प्रॉफिट बुक ही करना चाहिए। लॉन्ग टर्म वालों को बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, मैं ये नहीं कह रहा बेटर रेट मिलेगा, अपॉर्चुनिटी बेटर मिलेगी, इतनी मेरी एक्सपेक्टेशन है। आप क्या सोचते हो नीचे कमेंट करके बताइएगा। मैंने आपको सारी चीज़ें बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश की, मैं बहुत टेक्निकलिटीज़ में नहीं जाता। आपको एक चीज़ मैंने जब आई पी ओ की वीडियो बनाई थी उसमें एक चीज़ मैंने समझाई हुई थी कि ये जो आ, मतलब कंपनी है ये अभी लॉस ले रही है, इस चीज़ से आपको ये नहीं मतलब अपने दिमाग में रखना है कि कंपनी लॉस मेकिंग है, ठीक है, कंपनी एक्सपेंशन मोड में है। और एक चीज़ समझिए, जिस कंपनी का पास्ट परफेक्ट होता है किसमें, ग्रुप के थ्रू, और वो कंपनी जब एक्सपेंशन मोड में काम करे प्लस उसके पास जो बिजनेस अपॉर्चुनिटी हो वो कमाल की हो, तो समझिए कि जुबिलेंट फूड जैसा ही हाल होता है। तीस एक्स का रिटर्न आपको दस साल में मिल जाता है। क्यों? क्योंकि इंडिया में आप खुद सोचिए कि जितना तेज़ी से फूड सेक्टर ग्रो करेगा उतना तेज़ी से कोई और कर सकता है क्या? जी नहीं। क्यों? क्योंकि फूड सेक्टर हर कैटेगरी से जुड़ा है। आप अगर सरकार बढ़िया जॉब अपॉर्चुनिटी देश में क्रिएट करती है तो लोग खाना खाएंगे जाकर, कुछ भी होता है लोग जाकर पार्टी करते हैं ना, कुछ भी होगा घर में, कुछ भी हो गया पार्टी करो, कुछ भी हो गया पार्टी करो, कोई किसी को छोड़ के भाग गया पार्टी करो। तो समझिए थोड़ा सा मतलब हो रहा है ना फनी सा माहौल। तो आप समझिए जब लोगों का ऐसा माइंडसेट है इंडिया में, और हेल्थ पे अभी लोग फोकस करते नहीं क्योंकि इंडिया वाले वैसे ही पहले से ही हेल्दी हैं। अब अमेरिका अमेरिका में लोग फोकस कर रहे हैं कहीं और, और हम सब अभी फोकस कर रहे हैं इसी पे। तो बिल्कुल अगले दस साल बेटर अपॉर्चुनिटी है, लोगों की बुरी आदतों पे आपका अच्छा पैसा बनेगा, इतना याद रखिएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार। और हाँ, आपसे रिक्वेस्ट सिर्फ इतनी है कि जो मेरी वीडियो है सस्ता स्टॉक कैसे सेलेक्ट करें उसको ज़रूर देख लीजिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना आपका काम, नहीं पसंद आई तो डिसलाइक करना आपका हक है। मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।